आज द सेवनटीन्थ ऑफ़ मई को जयंती पर विशेष गजल गायक पंकज उधास लंबी बीमारी ने 72 साल की उम्र में ली जान। नई दिल्ली, एस्टरिस्क, ना कजरे की धार, चिट्ठी आई है, चांदी जैसा रंग है तेरा, जैसे न जाने कितने गानों को अपनी आवाज़ देने वाले सिंगर और पद्मश्री से सम्मानित पंकज उधास का निधन हो गया है। उनकी उम्र 72 साल थी। उनकी तबीयत काफ़ी दिनों से खराब थी। वहीं, मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया जा रहा है कि वह कैंसर से जूझ रहे थे। मनोरंजन जगत से लगातार बुरी खबरें सामने आ रही हैं। हाल ही में इस इंडस्ट्री ने कई नायाब चेहरों को खोया है। और अब गजलों को फ़िल्मों में पॉपुलर बनाने के लिए जाने जाने वाले पंकज उधास भी अब नहीं रहे। उनका यूँ दुनिया को अचानक छोड़कर जाना हर किसी के लिए किसी सदमे से कम नहीं है। फैंस और चाहने वाले उन्हें श्रद्धांजलि दे रहे हैं। उनकी बेटी नायाब उधास ने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट के ज़रिए पिता की मौत की जानकारी दी है। पंकज उधास की बेटी ने दी जानकारी। नायाब उधास ने लिखा, भारी दिल के साथ आप सभी को ये दुखद समाद देना पड़ रहा है कि पद्मश्री पंकज उधास अब नहीं रहे। उन्होंने द twenty six of February 2024 को अंतिम सांस ली। वह लंबे समय से बीमार चल रहे थे। कौन थे पंकज उधास? एस्टरिस्क। सिंगर पंकज उधास का जन्म गुजरात के जेतपुर में द सेवनटीन्थ ऑफ़ मई 1951 को हुआ था। 1980 में गजल एल्बम आहट से शुरुआत करने के बाद उन्होंने मुकरार, तरन्नुम, ओ महफिल जैसे एल्बम से पॉपुलैरिटी हासिल की थी। तीन साल में ही उन्होंने मनोरंजन जगत में अपनी पहचान बना ली थी। इसके अलावा पंकज उधास ने महेश भट्ट की फ़िल्म नाम में गाना चिट्ठी आई है गाया और वो रातों रात सुपरहिट हो गया। पंकज उधास तीन भाई थे और सबसे छोटे थे। पिता का नाम केशुभाई उधास और मां का नाम जितुबेन उधास हैं। इनके बड़े भाई मनहर उधास भी जाने माने बॉलीवुड के सिंगर हैं। भावनगर से स्कूलिंग करने के बाद मुंबई के सेंट जेवियर्स कॉलेज से ग्रेजुएशन किया। वहीं इनके पिता केशुभाई उधास एक सरकारी कर्मचारी थे। केशुभाई की मुलाकात प्रसिद्ध वीणा वादक अब्दुल करीम खान से हुई थी, जिन्होंने बाद में पंकज को दिलरुबा वाद्ययंत्र बजाना सिखाया था। अस्पताल में पंकज उधास ने ली अंतिम सांस। पंकज उधास के पीआर ने बताया है कि सिंगर का निधन द ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ़ फरवरी की सुबह 11 बजे के करीब हुआ है। वह मुंबई के कैंडी अस्पताल में भर्ती थे। वहीं उन्होंने आखिरी सांस ली। लंबे समय से उनकी तबीयत ठीक नहीं चल रही थी। साल 1980 में गजल एल्बम आहट से पंकज उधास चर्चा में आए थे। उन्हें हिंदी सिनेमा और भारतीय पॉप म्यूजिक में अहम योगदान के लिए जाना जाता है। इन्हें 2006 में पद्मश्री सम्मान से नवाजा गया था।
और भी ऐसी तरह तरह की न्यूज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर क्लिक करें, इससे हमारे आने वाली न्यूज़ की नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिले।